नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. 29 जुलाई को केंद्र सरकार ने अनलॉक थ्री की घोषणा की थी। उसी के तहत 30 जुलाई को बिहार सरकार ने एक आदेश जारी किया था। आदेश किया था, वो आदेश था कि पूरे बिहार में 1 से 16 अगस्त तक लॉकडाउन जो है वो अनलॉक थ्री के तहत मिले केंद्र सरकार से अधिकार के तहत बढ़ा दिया गया था। बिहार में 16 जुलाई से 31 जुलाई तक पूर्ण लॉकडाउन था, लेकिन 1 अगस्त से 16 अगस्त तक का जो लॉकडाउन दिया गया, जो बिहार में लॉकडाउन लगाया गया, उसमें कई चीजों में छूट मिल गई। जैसा कि पहले सभी दुकानों को खोलने की अनुमति नहीं थी, लेकिन 1 अगस्त से जो लॉकडाउन लगा उसमें सभी दुकानों को खोलने की अनुमति मिल गई थी। उसके बाद प्राइवेट ऑफिसेज को भी खोलने की अनुमति मिली थी 50% कर्मचारियों के साथ। इसके अलावा लॉकडाउन जहां जारी रहा वो था school, colleges, coaching centre, research centre, gym, जिसे कि अनलॉक थ्री में खोलने की अनुमति दी थी केंद्र सरकार ने, बिहार सरकार ने नहीं दी। रात्रि कर्फ्यू केंद्र सरकार ने खत्म कर दिया था, बिहार सरकार ने जारी रखा। ट्रांसपोर्ट सेवा में ऑटो रिक्शा और जो रिक्शा है वो सब चलते रहे बिहार में, इन्हें प्रतिबंधित नहीं किया गया। लेकिन बसेस जो है, बस सेवा जो है, इसे प्रतिबंधित रखा गया पूरे बिहार में। बस सेवा नहीं चालू की गई क्योंकि उसमें भीड़ होता है, लोग अनजान एक दूसरे से मिलते हैं, बैठते हैं साथ में, तो इसमें संक्रमण के बढ़ने का और इसके फैलने का खतरा ज़्यादा रहता है, इसलिए बस सेवा को शुरू नहीं किया गया। अब है कि आज 16 अगस्त लॉकडाउन का आखिरी तारीख, तो क्या कल से बिहार में लॉकडाउन बढ़ेगा? अभी तक कोई खबर बिहार सरकार ने या कोई आदेश जारी अभी तक नहीं किया है लॉकडाउन को लेकर, लेकिन माना जा रहा है कि बिहार में लॉकडाउन अगस्त के आखिरी दिन तक बढ़ाया जा सकता है, 15 दिनों के लिए लॉकडाउन और पूरे बिहार में बढ़ाया जा सकता है। लेकिन जो छूट का दायरा लॉकडाउन में अभी मिला हुआ है वो छूट का दायरा आपको अगले लॉकडाउन में भी मिला रहेगा, क्योंकि बिहार में जो कोरोना का संक्रमण है वो पहले की तुलना में पॉजिटिविटी रेट कम हुआ है, बढ़ा नहीं है। 1 लाख से ज़्यादा के जांच है, 3500 से 4000 के बीच में मामले लगातार मिल रहे हैं। तो जांच की रफ्तार के आधार पर कहा जा सकता है कि बिहार में पॉजिटिविटी रेट पहले की तुलना में गिरी है, ज़्यादा बढ़ी नहीं है। अब है कि जो नया लॉकडाउन कल से लागू होगा उसमें क्या चीज़ें खुले रहेंगी, तो जो चीज़ें खुली हैं वो तो खुली रहेंगी, वो बंद नहीं होंगी। पर नया है कि क्या कॉलेज खुलेंगे, तो मैं आपको बता दूं कि केंद्र सरकार की तरफ से ही कॉलेज खोलने की अनुमति नहीं है, यानी बिहार में अभी कॉलेज, कोचिंग, रिसर्च सेंटर खोलने की कोई गुंजाइश फिलहाल अगस्त के आखिरी दिन तक तो नजर नहीं आ रही है। इसके अलावा अब बात है कि क्या बस सेवा चालू होगी क्या इसमें, तो देखिए बस सेवा को लेकर कोई ना आदेश है ना कोई खबर है, तो कहा नहीं जा सकता है कि बस सेवा शुरू होगी कि नहीं। हो सकता है कि कुछ शर्तों के साथ बस सेवा बिहार में शुरू भी की जा सकती है, क्योंकि कई लोगों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि स्कूल जो है एडमिशन के वो शुरू कर दिए गए हैं, लेकिन जो दूसरे जिलों में बच्चे जो एडमिशन जाकर लेना चाहते हैं इंटर के, वो उनको आने जाने में परिवहन बस सेवा बंद होने से काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। किसी के पास इतना पैसा नहीं है कि बहुत से बच्चे हैं जो अपने खर्चे से कोई गाड़ी या कहा जा सकता है कि गाड़ी की बुकिंग कराकर स्पेशल कोई गाड़ी लेकर एडमिशन के लिए आ पाए। तो बिहार में बस सेवा को हो सकता है कि कुछ शर्तों के साथ शुरू की जा सकती है, लेकिन फिलहाल अभी कोई आदेश नहीं है। देखना होगा कि बिहार सरकार और बिहार का गृह विभाग क्या आदेश जारी करता है, परिवहन को लेकर क्या बस सेवा शुरू करता है क्या। लेकिन बस सेवा की शुरू होने की उम्मीदें बहुत लोग लगा रखे हैं और बहुत लोगों की ये चिंता है कि बस सेवा शुरू की जाए, क्योंकि खासकर बच्चे जो एडमिशन दूसरे जिलों में ले रहे हैं इंटरमीडिएट के जो एडमिशन चालू है, तो उन्हें काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। तो इसे देखते हुए शायद हो सकता है कि बिहार सरकार बस सेवा शुरू कर दे, लेकिन उसमें पाबंदियां रखेगी, कुछ ना कुछ तो रखेगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा संक्रमण फैलने का खतरा बस सेवा में रहता है। काफ़ी अनजान लोग एक दूसरे के अगल बगल में बैठते हैं, कोई भी उसमें पॉजिटिव हो सकता है, क्योंकि बिना लक्षण के कोरोना संक्रमित ज़्यादा अभी बिहार में मिल रहे हैं। तो हो सकता है कि कोई भी उसमें संक्रमित हो और वो दूसरों को संक्रमित कर दे, इस वजह से बस सेवा बंद रखी गई है। देखना होगा कि बिहार सरकार जब आज आदेश जारी करेगी तो उसमें किस प्रकार की छूट देती है, लेकिन उम्मीद है कि हो सकता है कि बस सेवा शुरू की जा सके। अगर और चीज़ें बताएं तो प्राइवेट ऑफिसेज को जो 50 परसेंट के साथ खोलने की अनुमति है वो 50 परसेंट के साथ ही रहेगी। ऐसा नहीं लग रहा है कि कोई फुल कर्मचारी आने की कोई उम्मीद है। और जो भी खोले की खोलने की जो दुकानों की अनुमति थी वो खुली रहेंगी। जो समय के अनुसार जो खोलने की अनुमति मिली थी कि सुबह से इतने बजे तक शाम को खोलना है, तो उम्मीद है कि यही समय फिलहाल आगे भी पूरे अगस्त तक जारी रहेगा। जिम को लेकर है कि क्या बिहार में इस लॉकडाउन में अगला जो लॉकडाउन होगा उसमें जिम खुलेगा क्या? उम्मीद कम है कि बिहार में जिम फिलहाल खुले। एक सितंबर से जब केंद्र सरकार अनलॉक फोर की घोषणा करेगी तो कई चीज़ों में बिहार में आपको बदलाव नजर आएगा। हो सकता है कि स्कूल कॉलेजेस में को भी खोलने की अनुमति उस समय हो सकता है कि कहीं मिल जाए, लेकिन फिलहाल ऐसा कुछ होता नजर नहीं आ रहा है। तो उम्मीद है कि बिहार में जो लॉकडाउन अभी जारी है उसे ही आगे बढ़ा दिया जाएगा। बस सेवा को लेकर एक बड़ा संशय है कि बस सेवा शुरू होगी कि नहीं, तो ये आदेश जारी होने के बाद ही कहा जा सकता है। फिलहाल अभी तक कोई बिहार सरकार के तरफ से लॉकडाउन को बढ़ाने के संबंध में भी आदेश जारी नहीं हुआ है। ये खबरें हैं और ये सब माना जा रहा है जो हम अभी आपको बता रहे हैं कि बिहार में लॉकडाउन बढ़ेगा, लेकिन कुछ शर्तों के साथ। ये भी याद रखिएगा कि कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन जारी है तो वो कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन जारी ही रहेगा नया लॉकडाउन में भी, क्योंकि केंद्र सरकार का ही आदेश है कि कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन जारी रखा जाए।
इसके अलावा जो आदेश जारी होगा उसमें इस बात का भी जाहिर तौर पे जिक्र होगा कि ये जिला प्रशासन को भी अधिकार देगा गृह विभाग की, अगर वो चाहे तो अपने अनुसार लॉकडाउन। देखिएगा कि पटना में जो लॉकडाउन है उसमें कई चीज़ें हैं जो लगभग खुल जाती हैं, प्रतिदिन हर चीज़ें खुली मिल रही हैं, लेकिन अन्य जिलों में आप जाइएगा तो अल्टरनेटिव कई बाजारों में दुकानों को खोलने की अनुमति दी गई है जिला प्रशासन के द्वारा। तो ये जिला प्रशासन का अधिकार है कि वो कोरोना के संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए किसी भी प्रकार का प्रतिबंध कभी भी लगा सकता है। ये जिला प्रशासन को अधिकार दिया गया था लॉकडाउन में, तो हो सकता है कि अगले लॉकडाउन में भी यह अधिकार उन्हें बनाए रखा जाए, उन्हें दिया जाए। तो इंतजार करते हैं बिहार सरकार के आदेश का, और जैसे ही कोई आदेश आता है हम आप तक पहुंचाने की जल्द से जल्द प्रयास करेंगे लॉकडाउन के संबंध में। तब तक खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।